Hello my beautiful souls, welcome back to my channel Tarot with Shivi 888। Guys, reading को स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी से बोलना चाहूंगी, अगर आप लोग मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो guys please subscribe my channel. Guys, एक जनरल रीडिंग है तो हो सकता है सभी के साथ रेजोनेट हो, हो सकता है ना हो, तो आप इस रीडिंग को पॉजिटिव वे में लीजिएगा। जितना आपसे रेजोनेट हो उसे रखिए, बाकी को इग्नोर कीजिए। और गाइस, ये एक Timeless रीडिंग है तो जब भी आप इस रीडिंग तक पहुंचेंगे तब आपसे ये रेजोनेट करेगी। और ये रीडिंग सभी ज़ोडिएक साइन के लिए, तो आपका जो भी ज़ोडिएक साइन हो ये रीडिंग भी आपसे मैच जरूर करेगी। गाइस, ये reading married, unmarried, male, female कोई भी देख सकता है, जेंडर स्पेसिफिक बिल्कुल भी नहीं है। ओके, सो आज जो हम रीडिंग करने वाले हैं गाइस, इसका जो टॉपिक रहने वाला है वो ये है कि आपको बहुत जल्दी कौन सी गुड न्यूज मिलने वाली है, राइट। सो खुशखबरी देखते हैं आज क्या मिलने वाली है आपको। So let's see, please guide कीजिए एंजल्स, मेरे व्यूअर्स को कौन सी खुशखबरी बहुत जल्दी मिलने वाली है। Growth, recovery. Guys, मेरा एक और न्यू चैनल है साइकिक टैरो Shivi 888, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। पसंद आता है चैनल गाइस तो सब्सक्राइब कर लीजिए। Quest, gossip, trickery, grief, impartiality, balance, destiny and victim. Guys, यहाँ पर हार्ट चक्रा की एनर्जी है, विजडम। ठीक है, यहाँ पर सबसे ज्यादा ग्रीन कार्ड्स आए हैं, 1 2 3 4 5 6। यहाँ पर हार्ट चक्रा की एनर्जी है, ठीक है, तो आप लोग अपने हार्ट चक्रा पर काम कीजिए। ओके, सो गाइज, आप लोगों के लिए क्या आ रहा है, देखिए सबसे पहले यहाँ पर जो कार्ड्स निकल कर आए हैं गाइज, आपसे ये कहा जा रहा है, मुझे लगता है आप में से काफी सारे लोग लोअर चक्रास उनके बैलेंस हो चुके हैं और अपर चक्रास की बात हो रही है। तो मैंने गाइस चक्रा बैलेंसिंग का एक वीडियो कल डाला हुआ है अपने न्यू चैनल पर, ठीक है। अगर आपने नहीं देखा है कि आपके कौन से चक्र जागृत हैं, कौन से नहीं है और कितना आप इनर वर्क कर चुके हैं, तो गाइज मेरा वो वाला वीडियो आप देख सकते हैं, उससे आपको काफी हेल्प मिलेगी। मेरे न्यू चैनल पर वो वीडियो आपको देखने को मिलेगा। ओके, लिंक आपको उस चैनल का डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाकर देख सकते हैं। आप लोगों के हार्ट चक्रा, यहाँ पर मुझे लगता है कि heart chakra, crown chakra, third eye और थ्रॉट, मुझे लगता है अपर चक्रास पर काम करने की आपको स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग अब जरूरत है, क्योंकि आपकी ग्रोथ रुकी हुई है अगर आप दर्द में हैं तो, ठीक है। अगर आप ग्रो नहीं कर पा रहे हैं तो उसका कारण है कि आप दुख में हैं, ठीक है। आपकी जो गुड न्यूज आपकी लाइफ में एंट्री लेना चाहती हैं, जो ब्लेसिंग्स आपकी लाइफ में आना चाहती हैं, वो इसीलिए नहीं आ पा रही हैं because पहला आपको ग्रोथ, आपकी ग्रोथ नहीं हो पा रही है, ठीक है। आपकी वो एनर्जी जो है, ऊर्जा जो ऊपर की तरफ आ रही है, वो दुख के कारण भी अटकी हुई है, ठीक है। तो आपको अपने दुख को रिलीज करना पड़ेगा। पास्ट में जो कुछ भी आपके साथ हुआ उसको माफ करके आपको उसे हील करने की जरूरत है। दूसरा, यहाँ पर आप अपनी लाइफ में चीजों को कर तो रहे हो, लेकिन आप दुख से बाहर नहीं आए हो। बेसिकली कहने का मतलब यह है कि आप अपनी लाइफ में आगे बढ़ तो रहे हो, लेकिन कुछ चीजें हैं जो आपको बार बार पीछे खींचने की कोशिश करती हैं। कहने का मतलब है कि आप दूसरी सीढ़ी पर चढ़ गए, लेकिन कोई पकड़ के आपको पहली सीढ़ी पर वापस खींच रहा है, ठीक है। तो ये इसीलिए हो रहा है क्योंकि आपने कुछ चीजों को हील नहीं किया, तो वो बार बार आपको पकड़ के पहली सीढ़ी पर पीछे खींचेंगी, ठीक है। तो आप अगर ये ग्रीफ की एनर्जी के साथ, इम्पार्शियलिटी की एनर्जी, मतलब ग्रीफ एनर्जी के साथ अगर आप अपनी लाइफ को पेंट कर रहे हो ब्यूटीफुली, तो आप पेंट कर तो लेंगे गाइस, लेकिन आपके अंदर जो खुशी होनी चाहिए वो दूसरी सीढ़ी पर पहुंचने वाली, वो खुशी का आप अनुभव नहीं कर पाएंगे क्योंकि वो दुख पूरी तरीके से रिलीज नहीं हुआ है, ग्रीफ, इसीलिए आपकी ग्रोथ रुकी हुई है। अदरवाइज आपके लिए गुड न्यूज ये है कि आपकी लाइफ में ग्रोथ आने, मतलब जिसे कहते हैं ना कि दरवाजे पर है, लेकिन आपसे कहा जा रहा है कि दरवाजा तो खोलो, हार्ट चक्र ही ब्लॉक है, समझ रहे हैं आप। यहाँ पर आपकी लाइफ में धीरे धीरे रिकवरी हो रही है, ठीक है, चीजें धीरे धीरे रिकवरी हो रही है, तो मतलब यूनिवर्स अपना काम कर रहा है, लेकिन कुछ काम आपको भी करना है। आपको हार्ट चक्र पर मेडिटेशन करने की जरूरत है, स्ट्रॉन्ग मैसेज आ रहा है ये, ठीक है। आपकी लाइफ में बैलेंस क्रिएट हो रहा है गाइस, ठीक है, और आपको आपके क्वेश्चंस का भी आंसर मिल रहा है। बहुत सारे व्यूअर्स ऐसे हैं जिनको काफी हद तक क्लैरिटी मिल चुकी है और काफी हद तक उनको उनके सवालों के जवाब मिल रहे हैं। तो आपके लिए गुड न्यूज ये है कि आने वाले समय में और सारे सवालों का जवाब जो भी आपके दिमाग में चल रही है वो मिलेंगे। तीसरा, मुझे लगता है कि आप किसी के साथ डेस्टाइंड हैं, आपके कनेक्शन कुछ है जो डेस्टाइंड है, डेस्टिनी में लिखा हुआ है। तो मुझे ऐसा लगता है कि गॉसिप का कार्ड दिखा रहा है कि आपको शायद लोगों का डर है कि लोग क्या कहेंगे इस कनेक्शन की वजह से। गॉसिप कार्ड मुझे एक मैसेज दे रहा है कि हो सकता है कि आपके हार्ट चक्रा की कार्ड की एनर्जी यहाँ पर बहुत से, तो आपके हार्ट चक्रा में ब्लॉकेज नजर आ रहा है गाइस। आप लोगों को शायद ये डर है कि लोग क्या कहेंगे, ठीक है, लोग बातें बनाएंगे या लोग कुछ इस तरीके का मुझे मैसेज मिल रहा है, because destiny card के साथ कुछ चीजें होना डेस्टाइंड है। यहाँ पर आप अपने कनेक्शन के साथ डेस्टाइंड है यहाँ पर, मतलब वो कनेक्शन आप ही के लिए है। और ये ब्लैक एंड व्हाइट से मुझे ट्विन फ्लेम कनेक्शन लग रहा है, और ट्विन फ्लेम्स का स्पेशली जब रियूनियन होता है तो कुछ ना कुछ यहाँ पर मतलब उनमें कुछ ना कुछ तो डिफरेंसेस होते ही होते हैं। तो यहाँ पर मुझे ये लग रहा है कि आप में से काफी सारे लोगों के मन में ये भी चल रहा है कि लोग क्या कहेंगे, इस वजह से भी मुझे लगता है आप इस कनेक्शन से भागने की कोशिश कर रहे हो, जबकि ये कनेक्शन डेस्टाइंड है आपके लिए। I don't know guys किसके लिए ये मैसेज है, लेकिन यहाँ पर कुछ लोग ऐसे मौजूद हैं जो अपने पर्सन को एक्सेप्ट नहीं करना चाहते, क्योंकि उनको ऐसा लगता है कि आप दोनों में डिफरेंस आ गया है, या फिर ट्विन फ्लेम कनेक्शन में गाइस सबसे पहली चीज ये समझिए कि डिफरेंसेस तो होते ही होते हैं। किसी के पेरेंट्स नहीं मान रहे होते हैं, किसी के पेरेंट्स बहुत नार्सिस्ट होते हैं, किसी के मतलब कनेक्शन में प्रॉब्लम होती है, किसी का कास्ट डिफरेंस होता है, किसी की एज डिफरेंस होता है, कुछ ना कुछ तो यहाँ पर डेफिनेटली आपको देखने को मिलता है डिफरेंस, ठीक है। लेकिन ये जो भी हो, ये आपका डेस्टाइंड कनेक्शन मुझे नजर आता है। तो मुझे ऐसा लगता है कि लोग क्या कहेंगे, इसकी वजह से आपने अपने हार्ट चक्र को ब्लॉक कर रखा है। आप हार्ट चक्र पर अगर मेडिटेशन करेंगे तो वो आपका जो लव की एनर्जी है वो फ्लो होना स्टार्ट होगी, और जब लव की एनर्जी फ्लो होना स्टार्ट होगी तो सारे दुख दर्द को भी खत्म करेगी। और ये जो आपके अंदर एक चीज है ना कि लोग क्या कहेंगे, आप जब लव की एनर्जी में आओगे तो आप इस चीज को भूल जाओगे, क्योंकि आपको हो सकता है कहीं ना कहीं इस चीज का डर है, इसकी वजह से आप इस कनेक्शन के लिए खुल नहीं रहे हैं, इस कनेक्शन के लिए ओपन अप नहीं हो रहे हैं, इस कनेक्शन को एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं, क्योंकि आपके अंदर ये फियर नजर आ रहा है। जबकि ये कनेक्शन डेस्टाइंड है, ये गुड न्यूज है आपके लिए कि ये पर्सन आपके लिए डेस्टाइंड है, डेस्टिनी में लिखे हुए हैं, लेकिन आपको एक्सेप्ट करने की जरूरत है। ये मैसेजेस ही मिल रहे हैं गाइस। ऑल्सो मुझे ऐसा लगता है कि आप अभी भी खुद को विक्टिम समझते हो, ठीक है, अभी भी आप विक्टिम मेंटालिटी में रहते हो कि मेरे साथ ये हुआ, मेरे साथ वो हुआ। फिर आप ये भी सोचते हो कि लोग मेरा एडवांटेज लेते हैं, लोग मेरा फायदा उठाते हैं, जबकि आप ये नहीं देख रहे हो कि इन्हीं सारी चीजों से आपने बहुत सारा ज्ञान भी हासिल किया है।
ठीक है, यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखेंगे गाइस, सारे हार्ट चक्रा के कार्ड हैं। इसका मतलब ये है कि आपकी जो ग्रोथ रुकी हुई है या आपकी खुशियां अगर आपकी लाइफ में नहीं आ पा रही हैं तो कारण ये है कि आपका हार्ट चक्रा ब्लॉक है। और अगर आप अपने हार्ट चक्रा पर काम करते हैं तो आने वाले समय में जो ब्लेसिंग्स यूनिवर्स आपको देना चाहते हैं, जो गुड न्यूज आपकी लाइफ में आ रही है, खुशखबरी आपकी लाइफ में आ रही है, आप उसको एंजॉय कर पाएंगे। क्योंकि अगर आप अपना हार्ट चक्रा ब्लॉक करे रहेंगे तो आप अपने डेस्टाइंड पार्टनर को अपनी लाइफ में आने से रोक रहे हैं। ठीक है, ये चीज नजर आ रही है, आप देख सकते हैं आपके सामने कार्ड्स है, 1 2 3 4 5 6, 6 कार्ड्स यहाँ पर हार्ट चक्रा के निकल के आए, ग्रीन ही ग्रीन एनर्जी है। ठीक है, तो गाइज इस पार्टनर को अपनी लाइफ में आने दीजिए, अपने हार्ट चक्रा को ब्लॉक मत कीजिए, हार्ट चक्रा पर मेडिटेशन कीजिए। ठीक है, या फिर आप इसका, अगर आपको मेडिटेशन हार्ट चक्रा पर मेडिटेशन नहीं करना है तो आप इस हार्ट चक्रा का जो बीज मंत्र है उसको भी आप चैंट कर सकते हो। ठीक है, वो भी आपकी काफी हेल्प करेगा। ये कनेक्शन डेस्टाइंड है गाइज, यहाँ पर ये होना लिखा हुआ है। ठीक है, ये तो होके रहेगा। तो आप अपने हार्ट चक्रा को ओपन कीजिए। Let's see आपको कौन सी खुशखबरी बहुत जल्दी मिलने वाली है। एप्रिसिएशन, बहुत जल्दी आप एप्रिसिएशन गेन करेंगे। मुझे लगता है काफी सारे लोग एप्रिसिएशन गेन करने वाले हैं। वर्ल्ड एंड वुमेन होल्डिंग का हार्ट, तो मुझे लगता है कि एप्रिसिएशन भी आएगा, मतलब दुनिया में आपका नाम भी होगा। दूसरा मुझे लगता है कि ऐसी यहाँ से केयरिंग कनेक्शन है। दूसरा मुझे लगता है कि आप वुमेन होल्डिंग का हार्ट से, मुझे लगता है कि आप जिस भी इंसान के लिए दिल लेकर बैठे हो वो इंसान आपकी लाइफ में आएगा ही आएगा। ये डेस्टाइंड पार्टनर है डियर। आप हार्ट चक्र ब्लॉक किए हो अपना, क्या कर रहे हो, इतना क्यों नाराज हो आप इस इंसान से? मुझे लगता है आप नाराज हो शायद, या फिर आपको डर है कि लोग क्या कहेंगे। यहाँ भी ग्रीन एनर्जी है, अगर आप ध्यान से देखेंगे तो ग्रीन ही ग्रीन एनर्जी है। देखिए यहाँ भी ग्रीन है, यहाँ भी ग्रीन है, यहाँ भी ग्रीन दिखाई दे रहा है हर जगह। हार्ट चक्रा पर काम कीजिए गाइस, लव को फ्लो होने दीजिए, प्यार को फ्लो होने दीजिए अपने अंदर से। देखिए एक्शन, यहाँ भी ग्रीन ही ग्रीन है। ठीक है, यहाँ पेशेंस। देखिए गाइस, आपको कुछ ना कुछ तो है, ऐसा एनवी कार्ड दिखाता है कि आप कुछ ना कुछ तो जेलसी है, कुछ ना कुछ तो मुझे लगता है कि आपको शिकायतें हैं। ठीक है, आपको इस इंसान के साथ कुछ ना कुछ शिकायतें हैं, कुछ तो आपके अंदर जेलसी है। हो सकता है थर्ड पार्टी की जेलसी हो, अगर ये पर्सन थर्ड पार्टी में गए थे तो, या फिर कुछ और, क्योंकि ट्विन कनेक्शंस हैं, ट्विन कनेक्शन लग रहा है आपका, तो हो सकता है कि यहाँ पर अगेन ब्लैक एंड व्हाइट की एनर्जी है, यहाँ पर ब्लैक एंड व्हाइट था, यहाँ केयरिंग कनेक्शन है।
तो पॉसिबिलिटी है गाइस कि ये कनेक्शन आपके जो पर्सन है उन्होंने आपको आपके कनेक्शन में थर्ड पार्टी को इंट्रोड्यूस किया हो। लेकिन गाइस ये भी यहाँ पर मुझे नजर आता है कि आपका डेस्टाइन कनेक्शन है, ठीक है। तो ये पर्सन ने जो कुछ भी किया था वो कहीं ना कहीं इसीलिए किया था ताकि आप अपना लाइफ पर्पस समझ पाए, because ये पर्सन किसी का नहीं है, ये पर्सन आप ही के हैं, ये कनेक्शन आपका है, ये पर्सन भी आपके हैं, ये किसी और के नहीं हो सकते, कभी नहीं हो सकते, ठीक है ना। तो अगर आपके अंदर शिकायतें हैं, जेलसी है, तो मुझे ऐसा लगता है कि आपको ना माफी देने की जरूरत है यहाँ पर। अदरवाइज आप अगर आपका ये जो दिल है, प्यार से भरा हुआ दिल है, अगर ये जेलेसी से भरा होगा या फिर शिकायतों से भरा होगा, अगर आप इस पर्सन को माफ नहीं कर पा रहे हैं, इसका मतलब है कि आपका हार्ट चक्रा ब्लॉक है। और जब तक आपका हार्ट चक्रा ब्लॉक है, जब तक आप इस पर्सन को माफ नहीं कर पा रहे हैं, ये पर्सन आपकी लाइफ में एक्शन नहीं ले सकते हैं, आपकी जिंदगी में एक्शन नहीं हो सकता है, ठीक है। आपको इस पर्सन को स्पेस देना होगा, आपको इस पर्सन को अपने हार्ट में स्पेस देना होगा ताकि ये एक्शन ले सके, ठीक है। ये चीजें मुझे यहाँ पर नजर आ रही हैं। अदरवाइज अगर आप अपना हार्ट चक्रा ब्लॉक किए रहेंगे गाइस, क्योंकि ग्रीन ही ग्रीन कार्ड्स आए हैं, ये आपकी विशेष हैं, ये आपकी खुशखबरी है जो आपकी लाइफ में आना चाहती हैं, लेकिन यहाँ पर ब्लॉकेज आप क्रिएट कर रहे हो, ब्लॉकेज आप क्रिएट कर रहे हो जेलेसी रखकर, ब्लॉकेज आप क्रिएट कर रहे हो माफ ना करके, ब्लॉकेज आप क्रिएट कर रहे हो इस पर्सन को बहुत ज्यादा अलग नजरों से देखकर, जबकि ये आपका केयरिंग कनेक्शन है, ठीक है। सबसे पहले ना बहुत सारे लोग को स्पिरिचुअल कनेक्शन के लिए ना बहुत ज्यादा मिसअंडरस्टैंडिंग होती है। बहुत सारे लोग स्पिरिचुअल कनेक्शन को इस तरीके से लेते हैं, उनके लिए कनेक्शन का मतलब होता है कोई इंसान जो उनके लिए चांद तारे जमीन पर तोड़ कर ले आएगा और उनको बहुत खुश रखेगा, और ये कोडिपेंडेंट रिलेशनशिप्स होते हैं। अगर आप एक परफेक्ट स्पिरिचुअल कनेक्शन की बात कर रहे हैं ना, तो उसका मतलब होता है वो इंसान जो आपको आपके ट्रू सेल्फ से मिलाएगा, जो आपको डिवाइन से मिलाएगा, जो आपका डिवाइन से यूनियन कराएगा, जो आपका खुद से यूनियन कराएगा, जो आपके पोटेंशियल्स बाहर निकालेगा। That is called a spiritual connection, ठीक है। वो कोई ऐसा कनेक्शन नहीं है जो जिसमें आप कोडिपेंडेंसी में रहो कि तुम मेरे लिए चांद तारे तोड़ कर लाओ, तुम मेरे लिए दुनिया भर की चीजें करो, तुम मेरे लिए एक आलीशान बंगला बनवाओ। ये कनेक्शन नहीं है स्पिरिचुअल कनेक्शन। ये केयरिंग कनेक्शंस नहीं होते हैं, ये कोडिपेंडेंट कनेक्शंस होते हैं जो टूट जाते हैं समय के साथ। केयरिंग कनेक्शंस वो होते हैं, स्पिरिचुअल कनेक्शंस वो होते हैं जो आपको आपके ट्रू सेल्फ से मिलवाए, जो आपको बताए कि आप खुद भी सब कुछ कर सकते हैं, ठीक है, जो आपको ट्रिगर करे और आपको आपके स्ट्रेंथ में लेकर आए। ये चीजें हैं गाइस, ठीक है ना। तो अगर आपको इस पर्सन से शिकायतें हैं तो आपको शिकायतें यहाँ पर इस पर्सन से कम करनी होंगी, ठीक है। आपको अपने दिल को ओपन करने की जरूरत है, क्योंकि खुशियां आपके दरवाजे पर आप ना बोल रहे हो, जैसे कोई गिफ्ट बाहर छोड़कर गया है और आप मना कर रहे हो लेने से। एप्रिसिएशन आ रहा है गाइज आपकी लाइफ में भर भर के, ठीक है। यूनिवर्स देंगे तो मतलब आपकी उम्मीद से तो अच्छा ही देंगे। यहाँ पर हॉस्टिलिटीज कार्ड है, तो मुझे लगता है कि मुझे ऐसा लगता है कि आने वाले समय में आप बहुत ही ज्यादा ताकतवर भी बन रहे हो, ठीक है। आप जैसे ये हॉस्टिलिटी का कार्ड, ये एक योद्धा का कार्ड है, तो इस पर्सन ने जब आपको ट्रिगर किया और आपको बहुत ज्यादा हिट किया, तब कहीं ना कहीं आप योद्धा की एनर्जी में आए हो, तब कहीं ना कहीं आप बहुत ज्यादा पावर में आए हो, ठीक है। ये चीजें मुझे यहाँ पर नजर आ रही है, ये आपकी गुड न्यूज है गाइस, ठीक है। <clears throat> Let's see कि आपके लिए टैरो से क्या है। आप लोगों के लिए गुड न्यूज तो मुझे बहुत अच्छी दिखाई दे रही है, खुशखबरी तो बहुत अच्छी दिखाई दे रही है। बस एक प्रॉब्लम जो मुझे नजर आ रही है वो ये कि आप अपना हार्ट चक्रा ओपन कीजिए इस पर्सन के लिए। <clears throat> Four of swords, five of wands, five of swords, page of swords. Again आप देखिए आपका कनेक्शन आकर है कि आप, ये आपके लिए प्रूव है गाइस। फर्स्ट डेक में डेस्टिनी कार्ड था, black and white, second card आपका केयरिंग कनेक्शन सेकंड डेक से, थर्ड डेक से टू ऑफ कप्स। ये पर्सन आपके लिए डेस्टाइंड है, ये ब्लेसिंग है गाइस। कौन है यहाँ पर कमेंट सेक्शन में लिखे जो अपने पर्सन को माफ नहीं कर रहा है या इतनी ज्यादा जेलेसी में है कि अपने हार्ट चक्र को ब्लॉक किए हुए है। देखिए अब मैं और क्या बोलूं, मतलब कोई ये है कि कोई ट्रू लव आपके दरवाजे पर, आप कह रहे हो मुझे नहीं चाहिए, ठीक है। ये तो वो बात हो गई कि आपका ट्रू लव आपके दरवाजे पर है, हैप्पी फैमिली है गाइस, हैप्पी फैमिली है। ये गुड न्यूज है, खुशखबरी है यार आप लोगों के लिए। यहाँ पर कुछ कंप्लीट हो रहा है, कोई पेनफुल साइकिल दी एंड हो रही है यहाँ पे। <clears throat> Okay, सो मुझे ऐसा लगता है गाइस कि आप लोगों को एक बार इस कनेक्शन को माफ करने की जरूरत है। अपने हार्ट चक्रा पर काम कीजिए, ठीक है। हार्ट चक्रा का आप बीज मंत्र जो है उससे उस पर आप चैंट कर सकते हैं, ठीक है। और कुछ नहीं, अगर आपको समझ में आ रहा है तो आप महादेव की आराधना कर सकते हैं, महादेव आपको खुद ही आंसर दे देंगे, ठीक है। ये चीज मुझे यहाँ पर नजर आ रही है with lovers and two of cups, ये कार्ड दिखा रहे हैं गाइज, ये कनेक्शन आपका है, ठीक है। ये कनेक्शन आपका ही गुड न्यूज है आपके लिए, ठीक है। इस कनेक्शन के साथ आपकी हैप्पी फैमिली लिखी हुई है, मतलब ये पर्सन आ रहे हैं, आना चाहते हैं आपकी लाइफ में, ठीक है। लेकिन यहाँ पर आपको शायद कॉन्फ्लिक्ट्स का डर है, या फिर ऑब्स्टिकल्स का डर है, या फिर आपको समाज का डर है, समथिंग लाइक that, या फैमिली का डर है, क्योंकि इस तरह के भी मुझे मैसेजेस मिल रहे हैं गाइस, ठीक है। आप लोगों के लिए कुछ ना कुछ तो आपके दिमाग में चल रहा है 100%, ठीक है। आपका या तो आपको समाज का डर है, या फैमिली का डर है, या फिर आपको कॉन्फ्लिक्ट्स का डर है, लड़ाई झगड़ों का, या फिर ऑब्स्टिकल्स का डर है, ये चीजें नजर आ रही हैं। बट अगर आप अपना हार्ट चक्रा ओपन करते हैं तो ये कनेक्शन आपका ही है, ये मुझे नजर आ रही है, आपके लिए ब्लेसिंग है, लेकिन आप इस ब्लेसिंग को एंजॉय कर पाते हैं या नहीं, ये आप ही के ऊपर है, ये भी मैसेज है। अच्छा चलिए एंजल्स की गाइडेंस देखते हैं आपको क्या करना चाहिए, ठीक है। कौन से एंजल्स हैं जो आपकी ये ख्वाहिश जो है ट्रू लव की वो पूरी कर रहे हैं। क्वान यिन, राधा माँ, राधा, राधा माँ, soul flame, oh my god, soul flame, rediscover a lost part of yourself, experience relationship harmony and healing. ये अगेन वही बात कर रहा है कि आपका एक पार्ट है ये पर्सन, ठीक है, वही ट्विन फ्लेम्स की बात हो रही है कि आप ही का लॉस्ट पार्ट है ये, ठीक है, और इसके साथ आपका हार्मोनियस कनेक्शन है, हीलिंग, ठीक है। तो इस पर्सन के साथ आप हार्मनी और हीलिंग फील कीजिए। यहाँ पर बात है care and compassion, choose to be love, don't do what is right for everyone involved, offering a helping hand, offer a helping hand. तो ये बात कर रही है कि आपको अपना, आपका डेफिनेटली कोई सोल पर्पस हो सकता है, तो आपसे कह रही है कि आप लव को चूज करें और वो करें जो सही है, ठीक है ना, ये भी नजर आ रहा है। आइसिस, ओ हो लॉर्ड शिवा, अब मुझे कुछ नहीं कहना गाइस, यहाँ पर बहुत सारे हैं जो लॉर्ड शिवा के भक्त हैं, बहुत सारे लोग हैं जो लॉर्ड शिवा के भक्त हैं। सो अगर आप लॉर्ड शिवा को मानते हैं तो आप अपना हार्ट चक्रा ओपन कीजिए गाइस, ठीक है, अपने कनेक्शन को अपनी लाइफ में आने दीजिए, because Lord Shiva का आशीर्वाद है ये connection. Rise up, honour your inner force, steps are being given, dance with the universe, ठीक है। यूनिवर्स चाहते हैं, यूनिवर्स क्या लॉर्ड शिवा चाहते हैं कि आप इस कनेक्शन में, ये हो सकता है यूनिवर्स का और लॉर्ड शिवा का आशीर्वाद हो ये कनेक्शन, ठीक है, और आप इसे सरफेस लेवल पर इससे गुस्सा होकर बैठे हैं, ठीक है। सो आप अपने इंट्यूशंस को फॉलो कीजिए। आइसिस बोल रहे हैं magic manifesting, your dreams, visions and goals are become reality, stay focused. ये आपसे कह रही हैं आप जो भी सोच रहे हैं, जो भी आप विजन्स ले रहे हैं, वो सब रियलिटी में बदल रहा है, फोकस रहिए, ठीक है। तो लॉर्ड शिवा कह रहे हैं गाइस, लॉर्ड शिवा कह रहे हैं, ओके। सो ये रीडिंग को मैनिफेस्ट जरूर कीजिए, ओके। सो गाइज ये आपकी रीडिंग, I hope आपको ये रीडिंग पसंद आई हो। अगर आपको रीडिंग पसंद आई है तो गाइज प्लीज वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you guys.